हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का the thinker study में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे ALP and technician के लिए CBT 2 या लेवल 2 के लिए आपकी एग्जाम ट्रेड डीजल मैकेनिक की Class-15 के बारे में। जी हाँ दोस्तों लास्ट क्लासेस में हमने हैंड टूल्स के बारे में पढ़ा और काफ़ी अच्छे से उसको कवर भी कर लिया। ठीक है दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं Cutting tools, जो आपकी डीजल मैकेनिक की क्लास के साथ साथ वो सारी ट्रेड के लिए इंपॉर्टेंट है जिनके बच्चों ने ALP CBT 2 के लिए प्रेफर किया है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं Cutting tools. ठीक है दोस्तों, सबसे पहला जो आपका पॉइंट आता है Cutting tools क्या होते हैं। तो दोस्तों ऐसे टूल्स जिसके द्वारा किसी चीज़ को, वस्तु को या धातु को काटा जा सके या छीला जा सकता है, उसको बोलते हैं दोस्तों Cutting tools. ठीक है, सबसे पहला आपका जो Cutting tools आता है दोस्तों उसका नाम है आपका Chisel या छैनी। ठीक है दोस्तों, अब इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट आप ध्यान से सुनिएगा और इसके नोट्स बनाते चलिएगा। ठीक है दोस्तों, जो Chisel होता है या छैनी एक प्रकार का ऐसा कटिंग टूल है जिसका यूज कहाँ किया जाता है, अनावश्यक धातु को काटने के लिए किया जाता है, जहाँ पर आप रेती या HECKSAW द्वारा आसानी से नहीं काट सकते। ठीक है, जहाँ पर रेती और HECKSAW जो ब्लेड होते हैं आपके, उससे आप आसानी से नहीं काट सकते, तो वहाँ पर आपका Chisel या छैनी का यूज़ किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट आता है दोस्तों इसका कि इसके द्वारा कटा हुआ भाग अधिक शुद्ध नहीं होता है। ठीक है, इसके द्वारा जो आप भाग काट रहे हैं वो क्या होगा, अच्छे से फिनिशिंग उसमें नहीं आएगी। ठीक है, तो अशुद्ध ही रहेगा, शुद्ध नहीं रहता। ठीक है, आपका जो ये बनाया जाता है इसका रॉ मटेरियल, तो दोस्तों वो बनाया जाता है आपका हार्ड कार्बन स्टील द्वारा। ठीक है दोस्तों, इतना आपको याद रखना है। इसकी बॉडी की अगर बात की जाए तो दोस्तों हेक्सागोनल टाइप की बनी रहती है, षटभुज आकार की रहती है। ठीक है, इसमें दोस्तों कटिंग एज से लगभग 25 से 35 मिलीमीटर तक के भाग को हार्ड व टेम्पर किया जाता है। ठीक है, इतना आप याद रखना चाहिए। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट दोस्त का पॉइंट आता है दोस्तों कि इसके पार्ट कौन कौन से हैं, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, मैं आपको इसके पार्ट्स के बारे में समझा देता हूँ। ठीक है, ये रहा आपका कटिंग एज। ठीक है दोस्तों, ये पूरा जो आपका पार्ट दिख रहा है इसको बोलते हैं दोस्तों ब्लेड। ठीक है, ऊपर वाले पार्ट को बोलते हैं दोस्तों बेवल। ठीक है, ये वाले पार्ट को वो दोस्तों बोलते हैं नेक, और जहाँ पर ये कसा जाता है इसको बोलते हैं बैलेस्टर, इसको बोलते हैं फ्यूरल और इसको बोलते हैं टैंक। जहाँ से ये पकड़ा जाता है इसको बोलते हैं हैंडल, और यहाँ पर जो दिख रहा है आपको लास्ट वाला पॉइंट इसको बोलते हैं स्टील हुक। ठीक है दोस्तों, ये सारे पार्ट हैं आपके छैनी के। अब कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स के बारे में हम लोग अच्छे से पढ़ते हैं कि छैनी के जो इंपॉर्टेंट पार्ट है, मुख्य पार्ट है, उनके बारे में डिटेल से जानते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला जो आपका पार्ट आता है दोस्तों उसका नाम है हेड। हेड कहाँ पर होता है, ये दिख रहा होगा आपको हेड। ठीक है, रेती का या छैनी का दोस्तों, छैनी का दोस्तों यहाँ पर फाइल की बात नहीं कर रहे हैं, छैनी की बात कर रहे हैं, Chisel की। छैनी का दोस्तों जो ऊपरी पार्ट होता है उसको ये हेड। अब दोस्तों हेड के बारे में अगर मैं आपको बताऊं कि ये बॉडी के सबसे ऊपर वाला भाग है। ठीक है, 10 से 12 डिग्री तक इसे चैम्फर किया जाता है। क्या किया जाता है? 10 से 12 डिग्री तक इसको चैम्फर किया जाता है, ठीक है। ये हार्ड और टेम्पर नहीं होता, अर्थात इसका मतलब क्या है कि ये नरम होता है, यानी सॉफ्ट होता है, ठीक है। हेड नरम होने के कारण अधिक चोट लगने से क्या हो जाता है दोस्तों, फैल जाता है, ठीक है। फैली हुई धातु को दोस्तों मशरूम कहते हैं। क्या कहते हैं? जो फैली हुई धातु रहती है उसको क्या बोलते हैं? मशरूम, ठीक है। मशरूम हेड वाली छेनी से काम करना हानिकारक होता है, ठीक है, इसलिए मशरूम हो जाने पर ग्राइंड करके ठीक कर लेना चाहिए। तो आपको इतना सा आपको याद रखना है आपके Chisel हेड के बारे में, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों जो आपका पार्ट आता है उसका नाम है बॉडी। अब बॉडी कहाँ पर आपको दिख रही है? यहाँ पर इसका जो बीच वाला पार्ट दिख रहा है, ये रही आपकी बॉडी, ठीक है, Chisel की, ठीक है। अब इसके बारे में दोस्तों अच्छे से सुन लीजिए कि छेनी को अच्छी प्रकार पकड़ने के लिए बॉडी को 6 या 8 पहल का बनाया जाता है, ठीक है। इसके नीचे का भाग दोस्तों क्या होता है? चपटा होता है, जिसे फोर्जिंग एंगल कहते हैं, ठीक है। बॉडी को स्टॉक के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। बॉडी को किस नाम से भी जाना जाता है दोस्तों? इसकी स्टॉक के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। अब दोस्तों नेक्स्ट आपका जो आता है इसमें पार्ट वो है फोर्जिंग एंगल। अब फोर्जिंग एंगल क्या होता है दोस्तों, तो ध्यान से सुनिएगा। जैसे कि आपको डायग्राम में दिख रहा है, ये आपका कटिंग एज है, ठीक है, जहाँ से आप काट रहे हैं इसको कटिंग एज बोलते हैं। ये वाला पार्ट आपका एंगल ऑफ रिलीफ है, ये आपका एंगल ऑफ रेक है, और ये आपका क्या है, कटिंग एज मैंने आपको बता दिया। तो यहाँ पर कट करने के लिए, चिपिंग करने के लिए यूज होता है। तो फोर्जिंग एंगल के बारे में आप ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। फोर्जिंग एंगल जो होता है उसको क्या बोलते हैं, ड्राइंग एंगल भी बोलते हैं या ड्राइंग कोण भी बोलते हैं, ठीक है। यह बॉडी के आगे व कटिंग एज के पीछे वाला भाग क्या होता है, टेपर होता है आपका, ठीक है। भिन्न भिन्न छेनियों का फोर्जिंग कोण भी क्या होता है, भिन्न भिन्न होता है, यानी अलग अलग टाइप की आपकी जो Chisel होंगी उसका फोर्जिंग एंगल भी क्या होगा, डिफरेंट होगा, ठीक है। इतना सा आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों आपका इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कटिंग एज। यहाँ पर है कटिंग एज। कटिंग एज दोस्तों क्या होता है कि ये Chisel के नीचे फोर्जिंग एंगल के किनारे पर तेज धार वाला क्या होता है, पार्ट होता है। जैसे कि आपको दिख रहा हो तेज धार वाला ये पार्ट है, किसके नीचे है आपका, फोर्जिंग एंगल के नीचे है, ठीक है। Chisel का ये भाग दोस्तों जो है वो आपका क्या करता है, कटिंग करता है, ठीक है। ये दोस्तों हार्ड व टेम्पर व ग्राइंड किया जाता है। क्या किया जाता है, हार्ड व टेम्पर, ठीक है। ये जो वाला पार्ट आपको दिख रहा है वो हार्ड टेम्पर और ग्राइंड किया जाता है, ठीक है। इसकी चौड़ाई से ही छेनी का जो होता है वो माप लिया जाता है, यानी जिसकी जो चौड़ाई होती है, जितनी आपकी इसकी वाइट होती है, उससे ही इसकी Chisel की क्या लिया जाता है, साइज लिया जाता है, ठीक है। डिफरेंट टाइप की दोस्तों Chisel का उपयोग कटिंग एज भिन्न भिन्न होते हैं, मतलब जितने अलग अलग आपकी Chisel होंगे उसका कटिंग एज भी क्या होगा, अलग अलग होगा, ठीक है। तो आपका Chisel का अगर कटिंग एंगल की दोस्तों बात की जाए तो दोस्तों यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा, कटिंग एंगल के बारे में थोड़ा आपसे आपको बता दूं। यहाँ पर जो कटिंग एंगल मैंने बताया था, अगर आप फ्लैट प्रकार की अगर Chisel एंगल ले रहे हैं और दोस्तों अगर स्टील की बात कर रहे हैं तो वहाँ पर आपका जो कटिंग एंगल होगा दोस्तों वो आपका हो जाएगा 70 डिग्री, ठीक है। इतना सा आपको याद रखना है, किसके लिए, स्टील के लिए, ठीक है, अगर फ्लैट के लिए कर रहे हैं। और क्रॉस कट की अगर बात कर रहे हैं तो वहाँ पर भी आपका 70 हो जाएगा। डायमंड पॉइंट के लिए आपका 60 और हाफ राउंड नोज के लिए भी आपका 45 डिग्री हो जाएगा। दोस्तों ये स्टील के कटिंग एंगल की बात कर रहे हैं, और ये फ्लैट, क्रॉस, डायमंड ये क्या होता है मैं आपको समझाऊंगा आगे, लेकिन आपको इतना सा याद रखना है। स्टील के लिए आपका 70, क्रॉस कट के लिए आपका 70, डायमंड पॉइंट के लिए आपका 70 और हाफ राउंड नोज के लिए भी आपका 45 होता है, ठीक है। इतना सा आपको याद रखना है। अब दोस्तों यहाँ पर जो मैंने वर्ड यूज करे फ्लैट, क्रॉस, डायमंड, हाफ, ये क्या है मैं आपको इसके बारे में समझाऊंगा। उससे पहले आप यहाँ पर याद कर लीजिए कि जो Chisel रहता है उसके दो टाइप्स होते हैं। कौन कौन से, एक होता है हॉट Chisel और एक होता है कोल्ड Chisel, ठीक है। अब हॉट Chisel के बारे में दोस्तों बात कर लें कि दोस्तों इसका यूज गर्म कार्यों के लिए किया जाता है। जहाँ पर आप गर्म कार्य कर रहे हैं तो उधर पर आपका हॉट Chisel यूज किया जाएगा। इसको दोस्तों टेम्पर करने की जरूरत नहीं पड़ती, किसको, हॉट Chisel को आपके, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों जो आपका Chisel है उसका नाम है कोल्ड Chisel, ठीक है। इसका प्रयोग दोस्तों प्रत्येक शॉप में होता है, परंतु इसका मुख्य उपयोग कहाँ होता है, फिटर शॉप में किया जाता है। इसका मुख्य उपयोग कहाँ पर किया जाता है, फिटर शॉप में किया जाता है कोल्ड Chisel का, ठीक है। दोस्तों हॉट Chisel का कटिंग कोण कितना होता है, जो कटिंग एंगल होता है हॉट Chisel का वो होता है 30 डिग्री। हॉट Chisel का आपका होता है 30 डिग्री, ठीक है। और जबकि कोल्ड Chisel का आपका कटिंग एंगल होता है 60 डिग्री, इतना सा आपको याद रखना है। और हॉट Chisel में क्या होता है, हार्डनिंग आवश्यक नहीं होती, लेकिन कोल्ड Chisel में आपको हार्डनिंग आवश्यक होती है, ठीक है। इतना सा आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो आपका आता है कि कोल्ड Chisel कितने टाइम्स के होते हैं, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं कोल्ड Chisel में क्या होता है, हार्डनिंग और टेम्परिंग की आवश्यकता होती है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने टाइप के आपको दिख रहे हैं, ये सभी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा फ्लैट Chisel दिख रहा है, क्रॉस कट भी दिख रहा है, और आपको डायमंड पॉइंट भी दिख रहा है और हाफ राउंड नोजल भी दिख रहा है। ये रहा cross cut, half round, flat chisel और डायमंड पॉइंट Chisel. एक एक करके इन सभी के बारे में जानते हैं। सबसे पहला दोस्तों जो आपका Chisel आता है उसका नाम है फ्लैट Chisel, ठीक है। अब जैसा कि आपको डायग्राम में दिख रहा है, आगे वाला भाग आपको कैसा दिख रहा होगा, फ्लैट सा दिख रहा होगा, देख लो आप, ठीक है। अब इसके बारे में दोस्तों ध्यान से सुनिए कि जो इस प्रकार की जो Chisel होती है वो वर्कशॉप में साधारण कारणों के लिए प्रयोग की जाती है, ठीक है। फ्लैट Chisel की दोस्तों बॉडी किसकी बनी होती है, वो षटभुज आकार की बनी होती है, ठीक है। षटभुज जो आपका हेक्सागोनल टाइप होता है उसी की बनी होती है आपकी ये फ्लैट Chisel, ठीक है। इसका दोस्तों कटिंग एज थोड़ा कॉन्वेक्स बनाया जाता है, जो उसका जो कटिंग एज होता है वो कैसा बनाया जाता है, कॉन्वेक्स टाइप का बनाया जाता है, ठीक है, ताकि कटिंग करते समय सिरों में नहीं धंसता व कम ताकत में कटिंग आसानी से होती है, ठीक है। कम ताकत में क्या होती है, कटिंग आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। अगर दोस्तों इसकी कटिंग एज की चौड़ाई की बात की जाए तो वो आपकी होती है 16 से 32 मिलीमीटर तक। 16 से कितनी होती है, 32 मिलीमीटर, यानी 16 to 32 millimetre तक आपकी इसकी क्या होती है, कटिंग एज होती है, ठीक है। फ्लैट Chisel के बारे में I think आपको क्लियर हो गया होगा, इमेज भी आप देख सकते हैं, दिख रहा होगा आपको आगे का पार्ट कैसा है, फ्लैट सा, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों जो आपका Chisel आता है उसका नाम है क्रॉस कट या कैप Chisel बोलते हैं, ठीक है। अब दोस्तों ये आपको दिख रहा होगा क्रॉस कट, एक एरो जैसा दिख रहा है बट एरो जैसा नहीं है, वो क्रॉस कट Chisel है, ठीक है। इसका दोस्तों उपयोग कहाँ किया जाता है, कीवेज और नालियों को काटने के लिए किया जाता है। कीवेज यानी जो चाबी घाट होता है और जो नालियां रहती है उसको काटने के लिए आपका किसका यूज किया जाता है, Chisel का उपयोग किया जाता है, ठीक है। दोस्तों इसके कटिंग एज की अगर चौड़ाई की बात की जाए तो दोस्तों उसकी कटिंग एज होती है आपकी क्रॉस कट Chisel की, वो होती है 4 to 12 मिलीमीटर तक, ठीक है। इतना सा आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट Chisel जो आता है दोस्तों उसका नाम है हाफ राउंड नोज Chisel, ठीक है। हाफ राउंड नोज Chisel की बात की जाए दोस्तों तो इसकी जो कटिंग एज की चौड़ाई होती है वो 2 से 16 मिलीमीटर तक होती है, ठीक है। अब जैसे कि आपको दिख रहा है हाफ राउंड, जैसे कि आपको आगे का जो हिस्सा दिख रहा है वो कैसा दिख रहा होगा, राउंड सा दिख रहा होगा, ठीक है। और सेमी सर्कुलर ग्रुप के लिए ये यूज किया जाता है। सेमी सर्कुलर मतलब आधे सर्कुलर जो होता है अर्धवृत्त के लिए इसको यूज किया जाता है, ठीक है। आपको दिख रहा हो आगे वाला पार्ट इसका कैसा दिख रहा है, आपको गोल सा दिख रहा है, इसलिए इसको बोल रहे हैं हाफ राउंड नोज Chisel. और इसका अगर कटिंग एज की चौड़ाई की बात की जाए तो वो 2 से 16 मिलीमीटर तक होती है, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों जो आपका Chisel आता है उसका नाम है दोस्तों डायमंड पॉइंट Chisel, ठीक है। अब डायमंड पॉइंट Chisel क्या होता है दोस्तों, तो ध्यान से सुनिए दोस्तों। इस प्रकार का जो Chisel होता है उसकी कटिंग एज कैसा होता है, we size, जो वी शेप होता है उस प्रकार का दिख रहा है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा वी शेप टाइप का आपको क्या दिख रहा है, इसका कटिंग एज दिख रहा है, ठीक है। इसका अधिकतर उपयोग दोस्तों वी आकार की नालियां काटने के लिए, कोनों को साफ करने के लिए किया जाता है, ठीक है। यहाँ पर आपको दिख रहा है अगर वी शेप है इसका और आपको किसी चीज़ में वी शेप की नाली काटना है तो आप वहाँ पर क्या यूज़ करेंगे, डायमंड पॉइंट Chisel का। जैसे कि आपको स्क्रीन में दिख रहा है cuts a shape V shaped group, यानी इसका मतलब क्या है, वी शेप के साइज को काटने के लिए यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, डायमंड पॉइंट Chisel का यूज करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों जो आपका Chisel आता है, लेकिन दोस्तों उसके बारे में जाने से पहले इसका मैं आपको कटिंग एज की चौड़ाई बता दूं, क्योंकि कटिंग एज की चौड़ाई भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसकी जो कटिंग एज की चौड़ाई होती है वो 6 से 16 मिलीमीटर तक होती है, ठीक है, इतना आप याद रखिएगा। नेक्स्ट दोस्तों जो आपका Chisel आता है उसका नाम है साइड Chisel, ठीक है। अब साइड Chisel दोस्तों क्या होता है दोस्तों, ये जो ऐसा है, ऐसा ये Chisel है कि इस प्रकार की Chisel फ्लैट Chisel की तरह ही होती है। जैसे कि आपको दिख रहा होगा ये आगे से फ्लैट Chisel ही दिख रही है, परंतु इसका जो कटिंग एज वाला भाग है ना वो 90 डिग्री पर क्या होता है, मुड़ा रहता है, ठीक है। क्या होता है, 90 डिग्री पर मुड़कर बॉडी के समांतर चपटा कर दिया जाता है, यानी बॉडी के समांतर इसको क्या कर दिया जाता है, चपटा कर दिया जाता है। अगर इसका दोस्तों यूज की बात की जाए तो क्वार्टर वेज और ग्रुप्स की अनावश्यक धातु को हटाने के लिए किया जाता है, किसका, साइड Chisel के यूज, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों जो आपका Chisel आता है उसका नाम है वेब Chisel. अब वेब Chisel कैसे वर्क कर रहा है, आप जैसे कि स्क्रीन में दिख ही रहा होगा आपको कि दोस्तों ये Chisel आयताकार आकार की होती है, ठीक है। जैसे कि आपको दिख रहा है इसका शेप जो है वो रेक्टेंगुलर शेप है, जिसका कटिंग एज इस प्रकार बना होता है कि इसका प्रयोग चेन ड्रिलिंग के बाद धातु को अलग करने के लिए यूज किया जाता है। यानी चेन ड्रिलिंग आपने कर ली, उसके बाद धातु अगर आपको मेटल को अलग करना है तो वहां पर आप वेब Chisel का यूज करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो आपको वेब Chisel भी अच्छे से आ गया होगा दोस्तों। अब दोस्तों जो आपका नेक्स्ट टॉपिक है वो इंपॉर्टेंट है काफी ज्यादा दोस्तों, उसका नाम है, ये आपका है प्रोसेस एक जिसका नाम है चिपिंग, ठीक है। अब दोस्तों चिपिंग क्या होता है, कई सारे लोगों को कंफ्यूजन हो रही होगी। तो दोस्तों जब आप किसी धातु की छिलाई कर रहे हैं किसी मेटल की, तो उसको बोलते हैं दोस्तों चिपिंग, ठीक है। यह काम के लिए दोस्तों कोल्ड Chisel का उपयोग किया जाता है। कोल्ड Chisel होती है, जैसे कि आपको स्क्रीन में दिख रहा है कि एक फ्लैट कोल्ड Chisel या साइड Chisel यूज कर रहे हैं, ठीक है। फ्लैट Chisel ही दिख रही है अभी तो, फ्लैट Chisel का यूज कर रहे हैं, जिससे क्या हो रहा है, धातु की छिलाई कर रहे हैं, ठीक है। दोस्तों इससे पता है चिपिंग में क्या होता है कि 6 मिलीमीटर तक आप किसी भी मेटल को काट सकते हैं, ठीक है। दोस्तों धातु का चिपिंग करते समय आपको पता है कई सारी बातों का ध्यान रखना चाहिए। कौन कौन सी, कि धातु के अनुसार आपका कटिंग एज ग्राइंड करना चाहिए, ठीक है। छैनी को बाएं हाथ में और हथौड़ा दाएं हाथ में पकड़ा जाता है, ठीक है। छैनी को आप लेफ्ट हैंड में पकड़ेंगे और जो हथौड़ा होगा, हैमर होगा, उसको राइट हैंड में पकड़ेंगे, ठीक है। चिपिंग के लिए दोस्तों आपको 0.75 किलोग्राम का हथौड़ा प्रयोग किया जाना चाहिए और किसी भी कट या कट को 2 या 3 मिलीमीटर से अधिक नहीं लेना चाहिए, ठीक है। और चिपिंग करते समय कटिंग जो आपकी कटिंग पॉइंट पर देखना चाहिए, ना कि हैंड पर, ठीक है। कटिंग एंड पर आपको देखना चाहिए चिपिंग करते समय, तो आपको जो चिपिंग है वो भी अच्छे से आ गया होगी, धातु की छलाई करने का ये तरीका है, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों जो आपका पॉइंट आता है उसका नाम है HECKSAW. HECKSAW दोस्तों आप लोगों ने कई सारे लोगों ने देखा हो, जिसको आरी भी बोलते हैं, आप लोग कई सारे लोग आरी भी बोलते हैं, ठीक है। दोस्तों HECKSAW एक प्रमुख प्रकार का औजार है, आपको दिख रहा है टूल्स है, जिसका उपयोग कहाँ किया जाता है, वर्कशॉप में जो मेटल्स होती है उसको काटने के लिए किया जाता है, ठीक है। दोस्तों HECKSAW से क्या होता है कि धातु को काटने की क्रिया को हेक्सोइंग कहते हैं, ठीक है। अब आप किसी मेटल को काट रहे हैं HECKSAW से तो उसको बोलते हैं दोस्तों हेक्सोइंग। इसी में ING लगा लेंगे तो हेक्सोइंग आपका बन जाएगा, ठीक है, हेक्सोइंग कहते हैं, ठीक है। दोस्तों HECKSAW को पुश टाइप सॉ के नाम से भी जाना जाता है। जो HECKSAW होता है उसको क्या बोलते हैं, पुश टाइप सॉ भी बोलते हैं, ठीक है। दोस्तों हेक्सोइंग करते समय आपको हेक्सा की औसतन चाल कितनी रखना चाहिए, 40 से 50 स्ट्रोक, यानी 40 से 50 स्ट्रोक मारना चाहिए आपको एक मिनट में, ठीक है। 40 से 50 स्ट्रोक करना चाहिए एक मिनट में, ठीक है। आगे पीछे जो करते हैं ना आरी को चलाते समय, तो 40 से 50 स्ट्रोक एक मिनट में करना चाहिए, ठीक है। इसकी एवरेज चाल है, ठीक है। इसके दोस्तों दो भाग होते हैं, कौन से, एक होता है आपका फ्रेम और दूसरा होता है आपका ब्लेड। जैसा कि ऊपर वाला जो आपका पार्ट दिख रहा है, ये जितना ही पार्ट है इसको दोस्तों आप बोलते हैं फ्रेम, ठीक है। और अगर दोस्तों ये जो ये चीज़ लगी है इसको बोलते हैं दोस्तों आपका ब्लेड, ठीक है। दो ही पार्ट है, बहुत ही सिंपल सा है। इसके दो पार्ट है, कौन कौन से, फ्रेम और ब्लेड। अगर फ्रेम के बारे में दोस्तों बात की जाए तो दोस्तों अंग्रेजी के यू के आकार का बना रहता है, ठीक है, जिसको प्राय दोस्तों किससे बनाया जाता है, माइल्ड स्टील से बनाया जाता है। अगर फ्रेम की दोस्तों बात की जाए कि इसके अगर फ्रेम की बात की जाए तो वो किससे बना रहता है, माइल्ड स्टील से बना रहता है, ठीक है। माइल्ड स्टील से आपका फ्रेम बना रहता है, ठीक है। और दोस्तों जिसको माइल्ड स्टील से बनाकर क्या कर दिया जाता है, हार्ड कर दिया जाता है, ठीक है। और दोस्तों इसका प्रयोग मुख्य क्या किया जाता है, हेक्सा ब्लेड को सही पोजीशन में बांधने के लिए किया जाता है। हेक्सा फ्रेम दोस्तों कुछ टाइप के हैं, वो मैं आपको दिखाता हूँ। इसका दोस्तों यूज़ कहाँ पर होता है, जो ब्लेड रहता है उसको सही पोजीशन में लगाने के लिए किया जाता है आपके फ्रेम को, ठीक है। अब दोस्तों इसके कौन कौन से टाइप है फ्रेम के, आप वो देख लीजिए। एक है फिक्स हेक्सा फ्रेम, ठीक है। दोस्तों ये फ्रेम जो आपको दिख रहा है, इस प्रकार का जो हेक्सा फ्रेम को एक ही मेटल के टुकड़ों से दो सिरों से क्या कर जाता है, 90 डिग्री के कोण में मोड़ कर बनाया जाता है, ठीक है। 90 डिग्री के एंगल पर दिख रहा होगा आपको, दो आपको सिरे हैं वो क्या कर रहे हैं, 90 डिग्री के एंगल पर मोड़कर इसको बना रहे हैं, ठीक है। इसमें दोस्तों एक ही साइज का हेक्सा ब्लेड फिट किया जा सकता है, जैसे कि आपको दिख रहा है कुछ भी आपको परिवर्तन नहीं कर सकते, एक ही साइज का आपको क्या कर सकते हैं यहाँ पर हेक्सा ब्लेड यूज कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों ये जो आपको पॉइंट दिख रहे हैं जिसमें आपका ब्लेड कसा जाता है, ये दिख रहा होगा आगे यहाँ पर, इसको दोस्तों बोलते हैं स्टड, ठीक है, STUD, ठीक है, स्टड बोलते हैं, ठीक है। इसके बीच में क्या लगता है आपका ब्लेड लगता है, ठीक है। और दोस्तों ये वाला जो पॉइंट आपको ये जो दिख रहा है वो क्या है, यहाँ पर से आप नट से क्या कर सकते हैं, वो ब्लेड को टाइट कर सकते हैं, ठीक है, लगाकर, ठीक है। अब दोस्तों हेक्सा फ्रेम के बारे में बात कर रहे हैं तो हमने आपको बताया कि इसमें क्या होता है कि हेक्सा फ्रेम को एक ही धातु के टुकड़ों से दो सिरों से 90 डिग्री के कोण में मोड़कर बनाया जाता है, ठीक है। इसमें दोस्तों एक ही साइज का हेक्सा ब्लेड फिट किया जा सकता है, ये भी मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट दोस्तों जो आपका फ्रेम आता है उसका नाम है एडजस्टेबल हेक्सा फ्रेम, ठीक है। दोस्तों इस प्रकार का जो हेक्सा फ्रेम होता है वो धातु के टुकड़ों में बना होता है, जैसे कि आपको दिख रहा है मेटल का टुकड़ों में आपका ये हेक्सा फ्रेम दिख रहा है, ठीक है, पूरा का पूरा, जिसको एडजस्ट किया जा सकता है, यहाँ से दोस्तों एडजस्ट किया जा सकता है, ठीक है। इस प्रकार के दोस्तों फ्रेम में भिन्न भिन्न लंबाइयों के क्या कर सकते हैं, हेक्सा ब्लेड बांधे जा सकते हैं, यानी इसको आगे पीछे आप करते रहो, आपका जितना भी हेक्सा जो ब्लेड है आप लगाते हो ब्लेड, वो आप किसी भी साइज का लगा सकते हो, चाहे आगे कर दो तो छोटा वाला लग जाएगा और पीछे कर दो तो बड़ा वाला लग जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आप समझ सकते हैं क्योंकि इसको एडजस्ट किया जा सकता है, ठीक है। तो इसलिए इसका नाम क्या है, एडजस्टेबल हेक्सा फ्रेम, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों जो आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है उसका नाम है दोस्तों हेक्सा ब्लेड। अब दोस्तों हेक्सा ब्लेड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही लंबा टॉपिक है हेक्सा ब्लेड, ठीक है। दोस्तों सबसे पहले इसका रॉ मटेरियल की बात की जाए तो दोस्तों ये स्टील की पत्ती की बनी होती है, ठीक है। हेक्सा ब्लेड जो आपका होता है वो स्टील की पत्ती की बनी होती है, ठीक है। इसके दोनों सिरों पर दोस्तों एक एक सुराख होता है, जैसे कि आपको दिख रहा है एक एक सुराख होता है, ठीक है। इसके एक या दोनों किनारों पर दोस्तों वी आकार के दांत कटे होते हैं, देखिए आपको दिख रहा होगा वी आकार की आपको क्या दिख रहा है, टूट कटे हैं इसमें, ठीक है। दोस्तों हेक्सा ब्लेड जो होता है वो high carbon steel, hard speed steel और लो अलॉय स्टील से बनाकर हार्ड व टेम्पर किया जाता है, जैसे कि मैंने आपको ऊपर बताया, ठीक है। अब दोस्तों इसका हेक्सा ब्लेड की अगर हार्डनेस की बात की जाए तो 59 टू 65 इसकी क्या रखी जाती है, हार्डनेस रखी जाती है, ठीक है। HRC में ली जाती है हार्डनेस, ठीक है। हेक्सा ब्लेड की दोस्तों लंबाई मापी जाती है एक पिन होल के सेंटर से दूसरे पिन होल के सेंटर तक, ठीक है। इतना सा आपको याद रखना है हेक्सा ब्लेड के बारे में, ठीक है। दोस्तों हेक्सा ब्लेड को किससे दर्शाया जाता है, TPI से दर्शाया जाता है, ठीक है। TPI क्या होता है, टीथ पर इंच होता है, ठीक है। TPI दोस्तों ब्लेड का प्रयोग कहाँ किया जाता है, हॉलो सेक्शन को काटने में किया जाता है। हॉलो सेक्शन देखा होगा आपने, खोखले सेक्शन बोलते हैं जिसको, ठीक है। दोस्तों हेक्सा ब्लेड को लूज करने के लिए विंग नट का यूज किया जाता है, ठीक है। विंग नट मैंने आपको दिखाया था जहाँ पर आपके फ्रैंक में लगा था, ठीक है। और दोस्तों अगर इसमें रैप्स फाइल का प्रयोग करके वुड या सॉफ्ट के लिए किया जाता है, ठीक है। रैस फाइल होती है जो, उसका प्रयोग करके वुड या सॉफ्ट के लिए किया जाता है, ठीक है, रैस फाइल का प्रयोग, ठीक है। यहाँ पर आपको हेक्सा ब्लेड भी क्लियर हो गया होगा। और दोस्तों इसके कुछ टाइप्स भी हैं, तो आपको मैं बताता हूँ कौन कौन से हैं, तो आप ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों इसके ब्लेड के तीन प्रकार होते हैं, कौन सा होता है, एक ऑल हार्ड, एक होता है फ्लेक्सिबल और एक होता है दोस्तों फ्लेक्सिबल सेंटर टाइप, ठीक है। ऑल हार्ड में दोस्तों क्या होता है कि इस ब्लेड में क्या होता है, छेद वाले भाग को छोड़कर बाकी भाग हार्ड व टेम्पर किए जाते हैं, ठीक है। जो ऑल हार्ड आपका जो ब्लेड होता है ऑल हार्ड, जो आपका ब्लेड होता है वो हल्का या झटका लगने पर टूट सकता है, ठीक है। और फ्लेक्सिबल जो आपका होता है दोस्तों, ये ऐसा ब्लेड है आपका फ्लेक्सिबल ब्लेड की, इस ब्लेड के केवल दांत हार्ड व टेम्पर किया जाता है तथा बाकी का सारा भाग क्या होता है, सॉफ्ट होता है, ठीक है। यही ब्लेड दोस्तों अधिक ज़्यादातर यूज़ किए जाते हैं क्योंकि इसमें झटकों के सहन करने की क्या होती है, क्षमता होती है, ये टूटता नहीं है, ठीक है। एक होता है दोस्तों आपका फ्लेक्सिबल सेंटर टाइप, ठीक है, ब्लेड। दोस्तों ये जो ब्लेड होता है वो हार्ड और फ्लेक्सिबल के मध्य प्रकार के दांतों के होते हैं, ठीक है। कौन कौन से होते हैं, हार्ड और फ्लेक्सिबल दोनों प्रकार के होते हैं, ठीक है। अब दोस्तों ब्लेड का जो ग्रेड होता है उसके बारे में ही बात कर लेते हैं। दोस्तों हेक्सा ब्लेड के दांतों को मोटी तथा बारीक पिच का बनाया जाता है, जिसे क्या कहते हैं, ब्लेड का ग्रेड कहते हैं, ठीक है। दांतों को क्या बोलते हैं, ब्लेड का ग्रेड बोलते हैं, ठीक है, यहाँ पर याद रखिएगा। और कौन कौन से इसमें टाइप आते हैं आपका, एक आता है रफ या coarse pitch blade, medium pitch blade, fine pitch blade, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग समझ सकते हैं। यहाँ पर आपका जो हेक्सा ब्लेड का टॉपिक है वो लगभग पूरा इंपॉर्टेंट खत्म हो चुका है, पूरा इंपॉर्टेंट हो चुका है। अब दोस्तों जो हम लोग नेक्स्ट CUTTING tools पढ़ने वाले हैं वहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे फाइल या रेती के बारे में, और जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जैसे कि मैंने hand tools में कराया और यहाँ पर CUTTING tools में भी आपको कराया, तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा कि अभी hand tools पढ़ाया और उनके मैंने आपको ऑब्जेक्टिव नहीं कराया। जैसे भी हमारा CUTTING tools finish हो जाएगा, सारे इंपॉर्टेंट टूल्स आपके फिनिश हो जाएंगे, hand tools और CUTTING tools के दोनों के हम लोग ऑब्जेक्टिव अच्छे से करने वाले हैं, ठीक है, जल्दी से करने वाले हैं, जल्दी से जल्दी आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट करने की कोशिश की जाएगी, ठीक है दोस्तों। आज की वीडियो में दोस्तों सिर्फ इतना ही। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, मेहनत अच्छी लगी, या इसी तरह से आप लोग मोटिवेट करते रहिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, ताकि लोगों को इस चीज़ का बेनिफिट मिल सके। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद इस बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आपको रोजाना जीके और वैकेंसी से रिलेटेड अपडेट ऐसे ही मिलते रहे। तब तक के लिए thank you दोस्तों, जय हिंद।